मैसल सचीन कुमार मंदिलवार असिक्टेंट प्रोफेसर पीजी डिपार्टमेंट आउप हिक्ट्री मगध इन्वर्सिटी बोधगया बिहार मित्रों आज मैं बोधगया के निकट अवस्थित बकरोर जिसे प्राचीन समय में उरुवेला के नाम से जाना जाता था इस ग्राम की एतिहा सिक्ता पर कुछ बाते आप सबसे कहना चाहता हूँ छटवी सतावधी इसापुर्व में जब हमारे देश में धार्मिक आंदोलन हुआ था उस आंदोलन में एक धर्म का उद्वो हुआ जिसे कालांतर में हम सब बहुत धर्म के नाम से जानते हैं इस धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे इन्हें इसिया का ज्योती पुंज भी कहा जाता है गौतम बुद्ध का जन्म 563 इसापुर्व में कपिल वस्तु के लुम्बिनी नाम के स्थान में हुआ था इनके पिता सुधोधन साथ के गण के मुखिया थे इनकी मातर माया दीवी की मृतियू इनके जन्म के साथवे दिन ही हो गई थी इनका लालन पालन इनकी मौति दोतमी के द्वारे किया गया थे यह भी कहा जाता है कि इनके जन्म के समय एक भवी सिवानी या आकास वानी हुई कि यह बालक या तो बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा या चक्रवर्ती राजा बनेगा इनके पिता यह नहीं चाहते थे कि सिद्धार्त सन्यासी बनेगा इसलिए उन्होंने सोलो वर्ष की अवस्था में ही इनका विवा यतोधरा के साथ कर दिया और कालांसर में इन्हें एक पुत्र की प्रास्ती हुई जिसका नाम उन्होंने राहु रखा कुछ वर्षों के उप्राह सिद्धार्त जब कपील वर्ष्थू की सहर पर निकले तुन्हें चार द्रिस्यों से रुगरु होना पड़ा व्रिद्वेक्ति, बीमार कोड़ी, व्रितक और सन्यासी सन्यासी की प्रसंचीत अवस्था को देखकर वे उत्पर प्रभावित हुए, मोहित हुए और लोगों ने मनी मन सन्यास धारण करने का निश्चे कर लिया राजकुमार सिधार्थ ने अपने जीवन काल के 29 वर्ष में अर्था 534 इसापुर में ग्रीत याग किया था जिसे बहुत धर्म में महाभी निश्क्रमार कहा जाता है इसके पश्चा वेग्यान की खोज में वैसाली के अलार कलाम यम राजग्रिय के रुद्र करामपुत जैसे धर्माचार के सानिध में आये और वाज में वे बोद्गया के निकठी अवस्थित घुंगेश्वरी गुफा पहुचे जहाँ पर उन्हें ग्यान की खोज में पाँच ब्रहमण, वापे, कॉंडिन, असोजित, भद्रत और महा नाम भी मिले इनके साथ इन्होंने लगवग छे वर्थों तक सपस्या की इस दवरान इनका शरीर जिर्ण सिर्ण हो गया था शिद्धार्थ गुफा के निकठ्ट मुआने यों निरंजिना नदी के दुआप पर अवस्थित उरुविला ग्राम की सुरम्य वन अस्थली में पहुचे इस ग्राम को सिनानी और अब वकरोर के नाम से जाना जाता है यह जो इस्थूप दृष्टिमान हो रहा है इसे सुजाता इस्थूप के नाम से जाना जाता है इस गाओं के प्रधान की पुत्री सुजाता के निवास इस्थल को चिरिस्परणिये बनाने के उद्देशे से इसका निर्माण किया गया जिसने सिधार्थ को खीर का भोग कराया था इसका निर्माण गुप्त काल से लेकर पाल युक के मद्धे तीन चरणों में किया गया है इस परिप्रेक्ष में ऐसी जानकारी प्रास होती है कि सुजाथा ने मातंगी माता से मनो कामना पूर्थी के निमित एक अनुठान का संकल्प लिया था जिसमें कारे की पूर्णता होने पर एक हजार गाय के दुख्ध से निर्वित खीर का वहदान करेगी सुजाथा के कामना की पूर्णता के उपराद उसकी दासी पन्ना से यह जानकारी प्राप्थ होई किवट ब्रिच के निकट एक सन्यासी मरणा सन अवस्था में पड़ा हुआ है सुजाथा द्वारा सन्यासी सिधार्थ से खीर ग्राण करने की अभ्यत्ना की गई ऐसे समय में सिधार्थ के कानों में एक ध्वनी गुंजीत हुई थी कि विणा के तार को अत्यधिक कड़ा न करो कि वह तूड जाए और ज्यादा धीला न करो कि वह बजे नहीं इस प्रकार उन्हें आत्म स्याथ की निरथक्ता का अभास हुआ यहीं से मध्यम मार्ग का उद्भव हुआ सिधार्थ द्वारा सुजाता के हाथों खीर ग्रहन करने से पाच ब्रहमन वापि, कॉंडेनि, असुजित, भद्रक्त और महा नाम ने उनका साथ छोड़ दिया पुनश्च सिधार्थ निरण्यना नदी को पार करके पीपल पेड के नीचे ध्यानस्त हुए जहां पर उनके जीवनकाल के 35 वर्स लगभग 558 इसा पुर्म में वैसाक पूर्णिमा की रात ग्यान प्राप्त हुई और वे बुद्ध के नाम से विख्यात हुए यह मंदिर आज के समय में वहाँ पर अवस्थित है और बोद्ध गया का यह स्थर बिहार की रात धानी पट्टना से तकरीबन 101 किलोमेटर दच्छनपूर्म में अवस्थित है इस सहर को आज नगर पंचायत का दर्जा प्रदान किया गया है जिसे सन 2002 में यूनेस्को ने विस विरासत की सूची में शामिल कर लिया है थैंक यू